ये जो राष्ट्रीय सचिव है, इनके महासचिव पार्टी के, 5 करोड़ बांटने के लिए सोपारा में आ रहे। उस हिसाब से मैंने पहले वो मजाक में लिया था कि ऐसा कोई आएगा नहीं, लेकिन ये सही में यहाँ पहुंचे हुए देखकर मैं हैरान हो गया। और उधर 400-500 लोग, मतलब कार्यकर्ते नहीं बोले सकते, उसका एक वीडियो दिखाता हूं मैं आपको कि ये जो महिलाएं है, ये कार्यकर्ता नहीं, मुंह छुपा के, ये कुछ महिलाएं, ये हॉल में भी थी, टेबल के नीचे थी, किचन में थी, डाइनिंग में थी।
ये जगह कौन से जगह के बात कर रहे हैं आप?
Vivanta hotel, hotel Vivanta,
hotel के अंदर थे ये।
सब महिलाएं, इनके थ्रू पैसा एरिया एरिया में भेजा जाना था।
तो ये आप बोल रहे हैं सपोर्टर्स नहीं है बीजेपी के,
बीजेपी के सपोर्ट नहीं, क्योंकि महिलाओं पे डाउट नहीं आता। ये जो मुंह छुपा के बैठे हैं,
लेकिन आपने जो पहले एलिगेशन किया था तब बोल रहे थे कि बीजेपी के मीटिंग में वो लोग वो पैसा लेके आए हैं।
5 करोड़ रुपया बांटने के लिए लाया, मुझे उधर बोला गया, पुलिस द्वारा 19 लाख पकड़ा। अभी ऑफिशियल फिगर आया है 9,93,000 का, कलेक्टर ऑफिस से डिक्लेयर किया है। तो बाकी के 10 लाख पकड़े हुए भी किधर गए और बाकी के 4 करोड़ 90 लाख वो कहाँ पे गए, वो इधर ढूंढना ज्यादा जरूरी है।
तो आप क्या बोल रहे हैं कि मीटिंग में भी पैसा वहां पे वो लेके आए और बाहर डिस्ट्रीब्यूट किया, इसका मतलब प्रूफ क्या है आपके पास?
मैडम एक देखिए, कानून ये कहता है कि बाहर का कोई भी पार्टी का लीडर 48 घंटे पहले इलेक्शन का प्रचार जैसे ही खत्म होता है तो उस लीडर ने अपने घर जाने का, कॉन्स्टिट्यूंसी में जाने का, दूसरे कॉन्स्टिट्यूंसी में रहने का नहीं। अभी 12 घंटे नहीं रहे थे इलेक्शन को और ये इधर क्या करने को आए? ये सब जो जमा किए गए, खाने का ऑर्डर किसको दिया, पूरा होटल क्यों बुक किया, कार्यकर्ताओं को मिलने के लिए पूरा होटल लगता है, पूरा होटल बुक करके अलग अलग इसमें पैसे रखे, 5,000, 50,000, लाख, ऐसे अलग अलग बंडल।
कहाँ पे? होटल पे,
यस, दिखाए ना हमने वीडियो उधर।
होटल पे रखा हुआ,
हाँ, पुलिस ने बाद में लिया कब्जे में, बैग में दिखाया, डायरिया थी उसमें लिखे कि किस लीडर को बैग लिखा है कि ये लीडर को बैग पहुंचानी है। डायरी में लिखा है कि 300 के, 400 के, एक्स पर्सन को 300 के, वाई को 500 के,
मैंने सारे बीजेपी लीडर्स के नाम लिखे हैं।
यहाँ के कार्यकर्ताओं के नाम लिखे हुए हैं।
तो बीजेपी ये बोल रहा है कि ये सारे बेबुनियाद इंजाम है इलेक्शन से पहले।
डायरी उनकी है, बीजेपी की डायरी है, उम्मीदवार की डायरी है, उनके कार्यकर्ताओं की है, बीजेपी की ऑफिशियल डायरी है।
वो देख लीजिए आप।
लेकिन वो दे रहे पैसा, ऐसा कोई वीडियो तो नहीं आया अभी तक।
अभी वो हमारे सामने वीडियो नहीं आया, वो वीडियो कैसे अभी उनके कार्यकर्ताओं ने लिया होगा तो मालूम नहीं, आएगा आज नहीं कल वो आएगा वो आप आगे।
लेकिन आज ये भी जाना जा रहा है कि आप vinod tawde को लेके एक गाड़ी में बैठे, उसके बाद आपने कुछ जगह पे उनको छोड़ा, ये इसके बारे में क्या
उनको मुझे पुलिस प्रशासन ने रिक्वेस्ट की कि उनके गाड़ी की हवा निकल डाली है, पार्टी की तो हवा गई है, अभी उनकी गाड़ी की हवा, और बोला इधर बीच में कोई पत्थर फेंकेगा कुछ करेगा, तो पुलिस प्रशासन ने मुझे रिक्वेस्ट किया आप इनको यहाँ से बाहर लेके जाओ क्योंकि मॉब जमा है, अच्छा नहीं होगा अपने इलेक्शन के मुंह पे ऐसा कोई भी अप्रिय घटना घटने, ये बुरा है। तो एक इंसानियत के नाते उनको मैंने उधर से बाहर निकाला, मेरे गाड़ी में इधर आके दूसरी गाड़ी दी और उनके घर पे भेज दिया।
आप जो बोल रहे हैं जी बीजेपी सपोर्टर्स ने आपको बोला कि vinod tawde पैसा लेके आने वाले हैं या आए हैं, कौन से बीजेपी सपोर्टर्स में, मतलब कौन से इलाका के है वो?
मैंने सपोर्टर नहीं, शीर्ष नेता बोला, ऊपर के नेता,
नाम नहीं बोलेंगे
नाम बोलेंगे तो चलेगा कैसा, पार्टी में आपस में लड़ाई,
तो आपका क्या है, आपका क्या है? वो लोग लड़ेंगे तो लड़ेंगे, आप बोल रहे हैं कि नाम,
मेरे को बाद में आगे कोई इंफॉर्मेशन नहीं देगा। अरे ऐसी इंफॉर्मेशन देने वाले के नाम डिस्क्लोज कैसे, आप अंदाजा लगा लेना बाद में।
मतलब आप महाराष्ट्र के कोई बीजेपी लीडर के बारे में बोल रहे हैं?
इनके पार्टी के नेता है, इनके पार्टी के नेता है, तो उन्होंने कहा
vinod tawde के ऊपर ये एलिगेशन है, लेकिन किस बुनियाद पे ये एलिगेशन को आप बोल रहे हैं कि ये स्ट्रॉन्ग एविडेंस है? स्ट्रॉन्ग एविडेंस मतलब क्या है? क्योंकि बीजेपी बोल रहा है स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है, इलेक्शन से पहले 24 घंटा पहले जस्ट ऐसा हवा में फैला दिया, ऐसा बोल रहा है।
मुझे एक कहो कि आप कहिए कि 48 घंटा पहले एरिया छोड़ना चाहिए, तो ये 48 12 घंटा नहीं रहे तो ये इधर क्या कर रहे, मीटिंग कैसे क्या ले सकते, ये कौन से कानून में बैठता है? इनको इन्होंने ही बोला ये सेक्रेटरी है, नेशनल सेक्रेटरी, इधर एजुकेशन मिनिस्टर है, इतना भी एजुकेशन नहीं आया, इतना भी इलेक्शन का रूल मालूम नहीं इनको। और जो ऑफिशियल डिक्लेयर किया गया 9,93,000 मिले, हमको तो उधर 19 लाख बोला था, तो ये किसके 9,93,000, होटल तो पूरा उनका ही बुक पड़ा है।
लेकिन एक सवाल है, आप एलिगेशन लगाते हैं कि वो पैसा लेके आए हैं, फिर आप एक साथ मीटिंग करते हैं vinod tawde के साथ, ऐसा भी जाना जा रहा है, ऐसा इस खबर का क्या पुष्टि करेंगे आप? आप लंच करते हैं उनके साथ, बोलते हैं कि vinod tawde मेरा दोस्त है, फ्रेंड है।
नहीं, एक देखो, मेरे तो सभी पार्टी में दोस्त है, ये एक बात हो गई। दोस्ती का मतलब ये नहीं ना कि इलेक्शन आचार संहिता सब तोड़ के पैसा बांटना, ये तो नहीं हुआ
आप लंच किए थे आज vinod tawde के साथ?
ना। नहीं, मेरे को पुलिस प्रशासन के रिक्वेस्ट पे मैंने उनको बाहर लाया कि कोई अनुचित प्रकार न घड़े, कोई घटना ऐसी न घड़े कि जिससे हमारे तालुका का नाम बदनाम हो, इसलिए मैंने बाहर निकाला, उनको छोड़ा। गाड़ी देके
मीटिंग किए थे vinod tawde के साथ?
मीटिंग का ही कि गाड़ी में से इधर आया और छोड़ दिया। आपके पत्रकार भी थे देखने को, मैं गाड़ी में 5 मिनट जो साथ में होगा वही, सवाल ही नहीं उठता।
vinod tawde ये एलिगेशन लगा रहा है कि होटल में वो पार्टी मीटिंग कर रहे थे, आपके लोगों ने वहां पे जानबूझ के उनको घेराव करके रखा था।
मुझे एक कहिए कि कौन से कानून से ये मीटिंग कर सकते हैं? 48 घंटे पहले प्रचार बंद होता है इलेक्शन के 48, कल 6 बजे से प्रचार बंद हुआ, बराबर है। फिर भी इसके बावजूद ये आज आए कैसे इधर? आए तो आए, वाड़ा में पैसा देके आए। उन्होंने ही कहा कि मैं वाड़ा से इधर आया, मतलब वाड़ा में पैसा देके बांटते बांटते आए क्या? ये हमारे यहाँ पे 11 लाख कैश पकड़ी,
ये जो आप बोल रहे हैं कि बांटते बांटते आए हैं क्या, ये प्रूफ क्या है, मतलब आपके एलिगेशन का?
11 लाख 11 करोड़ रुपए, कभी 2 करोड़, कभी 1 करोड़, कभी 3 करोड़, जो एटीएम की कैश आती है उसमें से 11 करोड़ जब्त किए गए।
इलेक्शन कमीशन अगर आपको बुलाए तो क्या आप उनके सामने प्रूफ रख सकते हैं? अगर आप प्रूफ रख सकते हैं, क्योंकि एलिगेशन आपने किया है, इसी को आपने भी आपने आर्च किया है इसी को, तो अगर प्रूफ कुछ आप दे सकते हो तो नेशनल टेलीविजन में लाइव चल रहा है, आप क्या बोलेंगे, वो क्या प्रूफ है आपके पास? अभी लाइव में है हम republic TV.
मैंने पहले ही बोला ना आपको कि ऑफिशियल पैसा पकड़ा हुआ 993 का फिगर दिया है जिला प्रशासन ने, तो वो तो इनके ही रूम से निकाला ना, बरामद किया। और मुझे तो उस वक्त दोपहर को बोला था कि 19 लाख मिले, अभी उसमें से 10 लाख कैसे कम हो गए वो मुझे मालूम नहीं। इससे बड़ा प्रूफ क्या मांगता है? और वो 993 किसके थे? कोई तो क्लेम करना मांगता है ना, इनके नहीं थे तो इनके ही थे। मेरे को बुलाया, मैं जाऊंगा।
तो जाके जो इनके ही थे जो आप बोल रहे हैं, उसके हिसाब से क्या प्रूफ है कि ये पैसे इनका ही है? एक होटल में एक पैसा मिला लेकिन ये पैसे vinod tawde का ही है, ये प्रूफ क्या देंगे आप?
डायरी है उस पे बैग किसको किसको देने की, बैग देने की, क्या कपड़े के लिए बैग देने वाले थे क्या? लिखा हुआ है ऑफिशियल।
300 के एक्स पर्सन को, 500 के, मतलब 3 लाख 5 लाख किस किस आदमी को दिया वो लिखा हुआ है। और क्या प्रूफ देने का इनको?
मतलब ये प्लेस भी नहीं कर सकता कोई वहां पे, ऐसा भी तो हो सकता है कोई प्लेस करे। मतलब आपका एलिगेशन का
मैं अभी एक काम करूंगा, डायरी किसकी है वो बोलता हूं मैं, उसका हैंडराइटिंग चेक करो।
किसकी है डायरी, किसकी है?
उम्मीदवार की है, उनके कार्यकर्ताओं 7-8, राजन नाइक,
उम्मीदवार का नाम। आपका दावा है वो डायरी उम्मीदवार का था और वहां पे लिखा हुआ था नाम।
ऐसी 7-8 डायरी मिली है मैंने देखी है, लैपटॉप है, सब है, तो प्रूफ बहुत है।
अच्छा, क्या ऑफिशियल, लास्ट मेरा क्वेश्चन है, ये ऑफिशियल क्या आप कोई रिटन कंप्लेन इलेक्शन कमीशन को देंगे? कब देंगे?
आज
आज अभी तो 7:30 बजे है, 6:30 बजे है।
ईमेल करूंगा ना, ईमेल करूंगा, मेल कर डाल दूंगा इलेक्शन कमीशन के नाम पे, जो जो एलिगेशन है, जो जो है आपके मीडिया में आ रहे हैं। अभी देखते हैं इलेक्शन कमीशन क्या करता है, पुलिस प्रशासन क्या करते हैं, या सिर्फ फिर इनके प्रेशर के अंडर सब रफा दफा करते हैं, वो देखना पड़ेगा अभी।
ठीक है।
धन्यवाद।
That was exclusive, Republic TV exclusive conversation with the BVA chief Hitendra Thakur, leveling allegations of cash for votes on Vinod Tawde, the BJP General Secretary, and also saying that he will be filing a complaint to the Election Commission also. So that was an exclusive input. Remember, viewers, today it was a high drama day. It's a very dramatic day today in Maharashtra's Virar. You can see these scenes on your screens right now. This is what unfolded. Vinod Tawde, the BJP leader, was gheraoed by the BVA workers. And you can see the high drama that unfolded between the workers of the two parties.